हुआ है है दोस्तों विवेग गुरु जी चैनल में आपका स्वागत है और आज का मेरा बर्निंग टॉपिक देज नरेंदर मोधी गवर्मेंट फूर यह तो फूर यह में मोधी ने क्या क्या चेंज लाए मैं उसके ओपर फोकस करने वाला हूं इस पॉइंस को ठीक है और इसमें मैंने टोटल पांच पॉइंस त्यार किया हैं जो मोधी के बारे में सोचेंगे तो पॉजिटिव सोचेंगे कभी नहीं सोचेंगे अंडर्सेंड हां लेकिन हमें नेगेटिव एसपेक्स को क्रिटिकली भी एवेलिवेट करना बहुत जरूरी है क्योंकि टॉपिक का क्रिटिकल एवल्यवेशन भी हमको आना चाहिए तो सबसे कि यहां पर जितने भी पॉइंट्स है मेरे वो पॉजिटिव भी होंगे और नेगेटिव भी होंगे अब डिपेंड यह करता है कि आप उसको पॉजिटिव लेंगे कि नेगेटिव लेंगे ठीक है ना तो सबसे बड़ी बात तो यह कि देखो विया सिटिजन एंड बिए आवी हागा रइ वर राई प्रितिसाइज ए नी गवर्मेंट कि आप अठीकार भी है किसी गवर्मिंट को किटिसाइज कर सकते है तो अब बॉलिटिकल रेंगे तो अटायि मेन पॉजिट एस ने इस अफोर यह करेंगे कि इस कोई अचा गवर्मेंट रच करेंगे तो दॉ मुद्ường 2 ने चार साल में पहली बात में इत्यान चीज्टों को पिशारे नहीं करता एक फार्फिलीक current का content कहले को वर निगेटिविटी सब्सक्राइब होता कि찌ब टेरा through parties च्वह पिन Four candy अभी बी को हराना है तो कैसे भी को हरा देगी that is quality of our citizen अब इसको आप quality भी कह सकते है, merit भी कह सकते है, de-merit भी कह सकते है, अपने जगें पर है तो मोधी government 2014 में आई थी, 2014 में काफी ज़्यादा, मतलब एगरने इसके साथ लोगों, मतलब हर जगे पर बात हुती हर हर, मोधी, घर-घर, मोधी, मोधी आगया चलो, मोधी आगया, मोधी ने चार साल complete भी कर लिये, अब मोधी ने चार साल complete कर लिया, तो उन चार साल मोधी ने किया किया, जो major points है, तो मेरे क्यास है, पांच points पर हम focus करते है, मेन, फिर इसके बाद बाते करेंगे, बाकि आप लोग तो पेपर उपर ने पढ़ी चुके ह लोगा, तो बोलते हैं, तो देट इस वाड पैंडिये government, शक्रूदी आप मोधी आउर फ्राइम अर्वजों से पहला, जो सबसे ज्यादा सॉकिंग इंतर थी, वह ये थी, दी मोनटाइजिएशन, ठीक्या, तो दी मोनटाइजिएशन के ऊपर मैं बोनों बात करूँगा, करूंगा और निगेटिव भी करूंगा निगेटिव भी तुम्हें सुनना पोजिटिव भी सुनना अब क्रिटिस आप तुमको उसके अंदर जाके चीजों को देखना तो एट अब नवंबर 2016 रात के बारे बजे मोदी आता है बोल देता है कि 500 रुपए और हजार रुपए क कर सकते हैं वेनियार राइटिं ऐसे सब्सक्राइब के आप कर दो एक्वाडिके पर यह बाड़ाई करेंगे क्यों करेंगे क्यों कि देखे एक्जामनर यह जानता है कि अगर आप स्टुडेंट और तो आप सलूशन दोगे आप डिमेरिट नहीं बता तब बात करेंगे तो 8 November 2016 को एक बहुती बैतरीन नियूस जो हमने टीवी पे सुनी एंड़ इस वर्ट दी मॉनिटाइजिएशन और जब दी मॉनिटाइजिएशन हुआ तो सब के लिए कान क्या हुए खटाक से खड़े होगे सब्सक्राइजिए लिए कि पांच रुपय की न कि लोग बहुत जादा रहते हैं और पापुलेशन बिलीव सें डियूस लगी लोगों को कि जहां कि एकॉनमी 60 अबब परसेंट लोग जहां पे किसे चलते हैं कैसे चलते हैं और वहां पे जो बड़े डिनोमेनेशन के नोच से जिसका हम बोलते हैं वाट फाइव फाइव पर फाइव और वन थाउजन के नोच को बंद कर दिया गया तो इसका कार्ड क्या बताया गया कि यह नोट इसलिए बंद की गई है क्योंकि हम क्या बोलते ब्लैक मनी को करब करना चाहते है अचा पहली बार तो यह आद रहे करेंसी में ब्लैक मनी नहीं होती है हाँ एकॉद कर देट की वी अब कप प्राइस हमारे पास एक कटोरा है जिसमें चावल है और चावल सफेद है उसमें कंकड आ जाता है ठीक है ना अभी कंकड आ जाता है तो हम क्या करते कंकड को निकालते हैं और कंकड को फेक देते हैं और इसके बाद क्या करते हैं चावल को बनाते हैं तो इस तरीके से गर देखा जाए तो जिस देश में आप रहते हैं तो इंडिया और इंडिया की 60% population is based on cash transaction और उस cash transaction में Modi ने क्या करा कि कंकड को निकालने के जगे पूरी नोटी बदल दी और उसके वज़े से क्या हुआ कि आपकी economy में flow of money बहुत कम हो गया और आपके देश का growth rate क्या हो गया बहुत ज़्यादा कम हो गया क्यों दो महिने के action से economy कम से कम साथ से आट महिने तक क्या हुए बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए growth rate बहुत आपका नीचे हो गया अभी क्या है कि अब जब Modi government ना इस demonetization को लेके fail कर गई तो उसने क्या किया कि इसको digitalization में convert कर दिया तो देखो एक बहुत हमें important topic मिल गया अभी एक्जाम के लिए कि जैसे एक्जाम में क्या होगा कि मान लो कि suppose that demonetization के ओपर question आता है तो आप यह बताओ कि सिम्पल सी बात क करने के लिए उसने 500 रुपय की नोट को बंद कर दिया और जब topic को डाइवर्ट करके लिखना होगा वहां पे तो आप क्योंकि demonetization के बारे में आप ज़्यादा चीज़ों समझा सकते नहीं हो बस क्यों आप इतनी समझा होगे कि 500 रुपय की नोट बंद होने के वज़ए से cash flow come हो गया और जो बड़े denomination में लोगोंने corrupted money रखी थी वो रुग गई और terror financing रुग गया ऐसे छोड़ा चोड़ा पॉइंट लेको लेकिन ऐसा नहीं है अब आप यहां पर क्या करोगे यहां पर इस topic को digitalization में convert कर दोगे तो तुम बच जाओगे दोनों साइट से ना तुम कि demonetization को ऐसा topic नहीं होता है कि जिससे हम यह बता सके कि अगर हम यह बात करते demonetization को लेकि अगर हम यह बात करते हैं तो demonetization में क्या किया पूरा rice ही फेग दिया ना और आज तक ऐसा तो है नहीं कि digitalization हमारे देश में हो गया अभी उसमेरे टाइम लगेगा काफी टाइम लग दूरान था एक हद तक बढ़िया था कि हमने थोड़ा सा economy में लोगों को सबक दिलाई और लोगों को थोड़ा digital की तरफ फोल्ड कर दिया बस इतना किया मतलब अगर हम यह बात करते हैं कि demonetization के वज़ए से तो हमने बस बस फोल्ड किया हमने demonetization से कुछ पाया नहीं जी मो सब्सक्राइब लोगों ने अपने आपको सिप्ट कर दिया किस साइड में थोड़ा digitalize हो गया cash transaction करना कम कर दिये तो एक हम यह कह सकते हैं कि मतलब इतने बड़े प्रोग्राम का एक छोटा सा फाइदा यह हुआ में कि हम demonetize से digitalize की तरफ पहुंच गया जो कि जो हम जो सोच आपको मार्केट से गायब करते जारे तो तो उससे में भी कर सकते थे लिगानों नहीं किया वाई को कि उनको भी हम क्रिटिसाइज नहीं कर सकते हैं उनके पास भी बहुत सरे ड्वाइजर से और वह लोग गवर्मेंट चला रहे तो उनको यह बताना है तो तो एकोर्दिन अब हम धिए था जशन इस नोट रॉटन अशक्सेश फुल प्रोग्राम अब तो नहीं को अब जाता रहे तो यह तो अब तो निग्वेंट इसन गवाई से आप यह संथे ओ कि डिजिट लाइशन को प्रोशन मिला हम तो अगर या तो मोधी गवर्मेंट या तो नहीं को त कि अब यह सकते हो कि डिजिटिलाइजिशन प्रमोट होता है ओके अच्छा नेक्स जो हमारा पॉइंट है कि